गुड मॉर्निंग और आज दो मार्च है तो दो मार्च के Current affairs क्वेश्चन वही हम जो डेली के दस क्वेश्चन करते हैं तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन के साथ। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि खेल आधारित खेल आधारित शिक्षण संसाधन खेल आधारित शिक्षण संसाधन जादुई पिटारा का परिचय किसने दिया है? तो ये आपको ध्यान रखना है कि खेल आधारित जो स्पोर्ट्स बेस्ड शिक्षण संसाधन है उसका नाम है जादुई पिटारा। तो उसका परिचय किसने दिया है? तो किसने दिया है? धर्मेंद्र प्रधान ने दिया है। ये एक कैबिनेट मंत्री हैं और धर्मेंद्र प्रधान ने खेल आधारित शिक्षण संसाधन जादुई पिटारा का परिचय दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उबर ने 500 इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो टाटा मोटर्स के साथ समझौता किया है। और टाटा मोटर्स जो टाटा ग्रुप है उसके अध्यक्ष कौन है? तो वो है रतन टाटा। तो जो उबर है एक ये एप्लीकेशन है, ठीक है, उबर कंपनी है जिसने 500 इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को रोड पर लाने के लिए यानी कि प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए, अपने प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो टाटा मोटर्स के साथ समझौता किया है। Hollywood critics association film awards में बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म का पुरस्कार किसने जीता है? तो राजा मौली की जो मूवी आई थी आर आर आर, जिसके अंदर रामचरण और जूनियर एन टी आर, अजय देवगन, ये जो एक्टर्स थे, ठीक है, इनकी ये मूवी थी। और आर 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 को हॉलीवुड की क्रिटिक्स एसोसिएशन फिल्म अवार्ड्स में बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म का पुरस्कार जीता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, important है। मुंबई चर्च गेट स्टेशन का नाम बदलकर हाल ही में क्या रखा गया है? तो नाम बदलने का ट्रेंड काफ़ी चला हुआ है और ये शुरुआत की थी योगी आदित्यनाथ ने, जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। तो मुंबई चर्च गेट स्टेशन का नाम बदलकर हाल ही में क्या रखा गया है? तो उसका नाम रखा गया है सी डी देशमुख स्टेशन। और सी डी देशमुख कौन थे? आप मुझे कमेंट बॉक्स में आ, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि सी डी देशमुख कौन थे। एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब किसने जीता है? तो सज्जन जिंदल ने एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब जीत लिया है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा पहला metro virtual shopping app launch करने जा रहा है? तो दिल्ली का मेट्रो ऐसा पहला metro virtual shopping app launch करने जा रहा है, वो कौन है? दिल्ली मेट्रो। तो दिल्ली मेट्रो पहला metro virtual shopping app launch करने जा रहा है। दिल्ली के अंदर किसकी सरकार है? तो आपकी सरकार है। और वो न्यूज़ के अंदर क्यों है? क्योंकि आपकी सरकार के अंदर जो उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया हैं उनको हाल ही में गिरफ्तार कर लिया गया है। यूथ ट्वेंटी इंडिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो वडोदरा ने की है, वडोदरा शहर ने की है। और ये वडोदरा शहर कहाँ पर है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए।
यूथ ट्वेंटी इंडिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी वडोदरा शहर ने की है और ये कहाँ पर है, किस राज्य के अंदर है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपको मैं क्यों कहता हूँ, क्योंकि जैसे ही आप सर्च करने जाएंगे, आप खुद से सर्च करेंगे तो आपको वो ज़्यादा टाइम तक याद रहेगा। भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट कहाँ लॉन्च किया गया है? तो भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट तमिलनाडु, जो कि दक्षिण भारत का एक राज्य है और लौटते हुए मानसून में यहाँ पर सर्वाधिक बारिश वर्षा होती है, ठीक है, तो यहीं पर भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया गया है तमिलनाडु के अंदर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है RTI, राइट टू इंफॉर्मेशन। पहली बात तो ये कब आया था? तो ये आया था 2009 के अंदर। राइट टू इन्फॉर्मेशन का मतलब ये है कि आपका अधिकार है इन्फॉर्मेशन जानने का, जानकारियाँ जुटाने का, वो चाहे सरकार हो और सरकार से संबंधित या सरकार से फंडिंग प्राप्त करने वाली जितनी भी संस्थान है, आप आरटीआई लगाकर उनसे इन्फॉर्मेशन यानी कि सूचना प्राप्त कर सकते हैं। सूचना का अधिकार जो कि 2009 के अंदर आया था। तो आरटीआई से जारी डाटा के अनुसार कितने प्रतिशत मतदाताओं ने आधार को वोटर आईडी से लिंक किया है? तो कितने किया है? साठ प्रतिशत। important है। तो और आधार का जो, ठीक है, तो आधार को कौन संचालित करता है? तो यू आई डी आई, ठीक है। नेक्स्ट है और दो मार्च का आज का अंतिम क्वेश्चन है, किस देश में पहली बार भारतीय पनडुब्बी I N S Sindhu Kesari dock की गई है? तो वो है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में सर्वाधिक जो भूकंप आते हैं, ठीक है, इंडोनेशिया में, और भूकंप भी और ज्वालामुखी भी सर्वाधिक कहाँ आते हैं? इंडोनेशिया में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो हाल ही के अंदर किस देश ने पहली बार भारतीय पनडुब्बी I N S Sindhu Kesari dock की गई है? मतलब वहाँ पर अपना जितना भी जो खाने पीने का सामान है, रुकना है, ठीक है, बाहर बाहर का वातावरण देखना है, ठीक है, कर्मचारियों को जो पनडुब्बी के अंदर कर्मचारी रहते हैं उनको, तो कौन से देश में की गई है? इंडोनेशिया के अंदर की गई है। आई होप आपको ये दस Current affairs क्वेश्चन पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसे ही डेली Current affairs क्वेश्चन देखने के लिए। Thank you.